हेलो फ्रेंड्स, मेरे palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीज़ें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूंगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूं, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताना चाहूँगा, यह जो नंबर आपको आपकी स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहा है यह मेरा WhatsApp नंबर है। अगर आप भी अपने हाथ की वीडियो बनवाना चाहते हैं या फ़ोन कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो आप हमें WhatsApp के ज़रिए, सिगनल के ज़रिए या फिर टेलीग्राम के ज़रिए मैसेज सेंड कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है कुछ इस तरह से एक स्क्वायरिश शेप में नज़र आ रही है, जो इंडिकेट करती है एक हार्ड वर्किंग टाइप की नेचर को। और अगर इनकी फिंगर्स को चेक किया जाए तो काफ़ी अच्छी लंबाई में इनकी फिंगर्स नज़र आ रही हैं। फिंगर्स आगे से थोड़ी सी पॉइंटेड होती आपको नज़र आएंगी कुछ इस तरह से। फिंगर्स की शेप का बनना इंडिकेट करता है कि नेटिव काफ़ी एनालिटिक स्वभाव का भी होगा। और अगर हम लंबाई की बात करें तो आप यहाँ पर देखेंगे इनकी शनि फिंगर काफ़ी अच्छी लेंथ में नज़र आ रही है, और शनि फिंगर का अच्छी लंबाई में होना, अच्छी थिकनेस में होना इंडिकेट करता है कि नेटिव काफ़ी हार्ड वर्किंग नेचर का रहेगा। ऐसे व्यक्ति मेहनती होते हैं और डिसिप्लिन्ड होते हैं और अपनी इन्हीं खूबियों की वजह से जीवन में काफ़ी अच्छी तरक्की कर पाने में कामयाब हो जाते हैं। अगर हम देखें इनकी इंडेक्स फिंगर यानी तर्जनी को, तो आप यहाँ पर देखेंगे तर्जनी फिंगर की जो लेंथ है इनकी सूर्य फिंगर के लगभग इक्वल नजर आ रही है। तर्जनी और सूर्य फिंगर दोनों ही काफी अच्छी लंबाई में इनकी हथेली में नजर आ रही हैं। इस फिंगर का यानी इंडेक्स फिंगर का अच्छी लंबाई में होना नेटिव की नॉलेज को इंडिकेट करता है। ऐसे व्यक्ति जिनकी यह फिंगर अच्छी लेंथ में हो काफ़ी ज्ञानवान होते हैं, नॉलेजेबल होते हैं और काफ़ी अच्छी लीडरशिप क्वालिटीज भी इनके भीतर रहती हैं जिनकी यह तर्जनी फिंगर यानी बृहस्पति की फिंगर अच्छी लंबाई में मौजूद हो। अगर इनकी रिंग फिंगर यानी सूर्य की फिंगर को देखा जाए तो आप यहाँ पर देखेंगे सूर्य फिंगर लेंथ में काफ़ी अच्छी लंबाई में नज़र आ रही है। इस फिंगर का अच्छी लंबाई में होना इंडिकेट करता है कि नेटिव के भीतर काफ़ी अच्छी क्रिएटिव और आर्टिस्टिक क्वालिटीज रहने वाली हैं। ऐसे नेटिव काफ़ी अच्छा सोशल सर्कल बना पाने में भी कामयाब हो जाते हैं जिनकी सूर्य फिंगर अच्छी लेंथ में हो। उसी के साथ साथ थोड़ी सी रिस्क टेकर टाइप की पर्सनैलिटी भी ऐसे व्यक्ति की रहती है जिनकी रिंग फिंगर ज़्यादा लेंथ में होती है। ऐसे व्यक्ति जीवन में रिस्क लेने से नहीं घबराते और कई बार तो अपनी धन की इन्वेस्टमेंट्स के मामले में भी रिस्क ले बैठते हैं। चलिए आगे देखते हैं इनकी सबसे छोटी फिंगर यानी बुध की फिंगर की बात करेंगे। यह जो मरकरी फिंगर है यहाँ पर आप देखेंगे अच्छी लेंथ में है, भले थोड़ी सी लो सेट होती हुई यह फिंगर नजर आ रही है। आपको दिखाना चाहूंगा यहाँ पर ड्रॉ कर कर।
आप देखेंगे कुछ इस तरह से यह फिंगर थोड़ा सा नीचे से शुरू होती हुई बाकी फिंगर्स के मुकाबले यहाँ से शुरू होती हुई, जबकि यह जो इनकी फिंगर्स हैं बाकी की तीनों हाई सेट हैं। तर, सबसे छोटी फिंगर का लो सेट होना इंडिकेट करता है कि नेटिव थोड़ा शाई नेचर का रहेगा, थोड़ा सा शर्मीला स्वभाव इनका रह सकता है, लेकिन यहाँ पर इनकी मरकरी फिंगर की लंबाई में कोई कमी नहीं है। आप देख सकते हैं यहाँ पर अगर हम लेंथ की बात करें तो यह फिंगर अच्छी लेंथ में है और लगभग सूर्य फिंगर के टॉप फैलेंज के करीब यह फिंगर लंबाई में पहुंचती हुई, जिसकी वजह से कम्युनिकेशन स्किल्स इनके काफी बेहतर रहने वाले हैं। कैलकुलेशंस और बिजनेस एक्यूमेन भी ऐसे नेटिव का काफी स्ट्रांग देखा जा सकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं इनके सभी माउंट्स को। उसके बाद हम चेक करेंगे इनकी सभी रेखाओं को भी। तो यहाँ पर अगर मैं एक लाइन ड्रॉ करता हूं तो कुछ इस तरह की एक रेखा बनकर यहाँ पर सामने आ रही है, जिसमें आप देख सकते हैं इनका गुरु पर्वत, शनि पर्वत और सूर्य, ये तीनों ही हाई सेट हैं। सिर्फ इनका मरकरी माउंट ही यहाँ से हल्का सा लो सेट होता हुआ, जबकि इनका मरकरी माउंट भी काफी प्रोमिनेंट है, क्योंकि आप देखेंगे यहाँ पर यह जो एरिया है इनकी हथेली का आपको ऊपर की तरफ उठा हुआ नजर आएगा और एक लंबी मरकरी रेखा भी इनके हथेली में मौजूद है। इस रेखा की मैं बात कर रहा हूं तो थोड़ी सी वेवी लाइन है, लेकिन इस तरह से यह ऊपर की तरफ बढ़ती हुई, बीच में कुछ ओवरलैपिंग्स मौजूद हैं इस रेखा में, लेकिन हथेली में इस मरकरी लाइन का होना नेटिव की स्ट्रॉन्ग कैलकुलेशंस करने की स्किल को और अच्छे बिजनेस एक्यूमेन को इंडिकेट करता है। ऐसे व्यक्ति अगर जॉब में चले जाते हैं तो वहां पर भी अच्छा परफॉर्म करते हैं जिनके हाथ में बुध रेखा मौजूद होती है। और अगर ऐसा व्यक्ति अपना खुद का कोई काम करता है तो उसमें भी अच्छी इनकम जनरेट कर पाता है। इस रेखा का ओवरलैप होना, जैसे आप यहां पर देखेंगे यह रेखा आपको हल्की सी इस तरह से ब्रेक होती हुई नजर आएगी। इस तरह से इस रेखा में ओवरलैपिंग्स होना ज्यादा अच्छा संकेत नहीं होता। अगर इस रेखा में ओवरलैपिंग्स मौजूद हों तो नेटिव को डाइजेस्टिव सिस्टम से संबंधित दिक्कतों का सामना भी अपने जीवन में करना पड़ सकता है। अगर हम इनके सूर्य पर्वत की बात करें तो आप यहां पर देखेंगे सूर्य का जो एरिया है आपको दबता हुआ नजर आएगा। सूर्य रेखा यहां पर छोटी-छोटी रेखाओं के संयोग से बन रही है, यह एक सीधी रेखा यहां पर मौजूद नहीं है। अगर एक लंबी और सीधी रेखा किसी व्यक्ति के हाथ में सूर्य रेखा मौजूद हो तो वो नेटिव को अच्छा यश दिलवाने में, मान सम्मान दिलवाने में हेल्प करती है। आपको बताना चाहूंगा किस तरह की रेखा की मैं बात कर रहा हूं। अगर किसी व्यक्ति के हाथ में इस तरह की एक लंबी रेखा हथेली के मिडल से शुरू होकर या इससे भी नीचे से शुरू होकर यह रेखा ऊपर तक पहुंचे तो इस तरह की रेखा को हम उत्तम सूर्य रेखा मान सकते हैं। लेकिन यहाँ पर जो सूर्य रेखा है वो कमजोर है और सूर्य जो पर्वत है वो दब रहा है, जिस वजह से यश मिलने में और फेम मिलने में यहाँ पर दिक्कतें रहेंगी। ऐसे व्यक्ति दूसरों की कितनी भी मदद कर लें, कितनी भी हेल्प कर लें, बदले में कोई इनाम, कोई अप्रिसिएशन ऐसे नेटिव को नहीं मिल पाता जिनका सूर्य पर्वत दब रहा हो। बात करते हैं इनके शनि पर्वत की। इनका जो शनि पर्वत है यहाँ पर हल्का सा फ्लैट नजर आ रहा है, जो इनकी मेहनती नेचर को इंडिकेट करता है। शनि रेखा की बात करें तो आप यहाँ पर देखेंगे शनि रेखा कुछ इस तरह से कुछ हल्की ओवरलैपिंग्स के साथ ऊपर की तरफ बढ़ती हुई, साथ साथ एक स्पोर्टिव लाइन इनके हाथ में और नजर आ रही है जो इनकी माइंड लाइन क्या है एक बाई फोर की तरह काम करेगी। इस तरह की रेखाएं इनके हाथ में नजर आ रही हैं। एक लंबी शनि रेखा हाथ में मौजूद हो तो वो सबसे अच्छे रिजल्ट देती है, लेकिन अगर इस रेखा में जैसे आप यहाँ पर देखेंगे आपको एक ब्रेक नजर आएगा और एक इस एरिया में भी आपको ब्रेक नजर आ रहा होगा। इस तरह के ब्रेक्स भाग्य रेखा में मौजूद हों तो नेटिव को जीवन में कई बार उतार चढ़ाव का सामना भी करना पड़ता है। और यहाँ पर आप देखेंगे इनके हाथ में जो भाग्य रेखा है इस एरिया से खास तौर पर इनकी लाइन ऑफ माइंड के ऊपर से काफी अच्छी स्ट्रेंथ गेन कर कर ऊपर की तरफ बढ़ती हुई नजर आ रही है। यहां से जो एज शुरू होती है 36 की शुरू होती है, तो ऐसे व्यक्ति 36 की एज के बाद बहुत अच्छी तरक्की अपने जीवन में कर पाते हैं जिनके हाथ में भाग्य रेखा मस्तिष्क रेखा के ऊपर स्ट्रांग होती हुई नजर आए। उसके अलावा आप देखेंगे यहाँ पर एक फिश जैसी आकृति आपको बनती हुई नजर आएगी। यह जो एरिया है बेशक यह हार्ट लाइन की मदद से बनती हुई नजर आ रही है, लेकिन इस एरिया में अगर इस तरह की आकृति बनती हुई नजर आए तो इसे अच्छा और शुभ चिन्ह माना जाता है। ऐसा चिन्ह बनने से नेटिव धार्मिक नेचर का होता है, बहुत ही हार्डवर्किंग होता है और अपनी इन्हीं खूबियों की वजह से जीवन में अच्छी तरक्की पाने में कामयाब हो जाता है। अगर हम बात करें इनके गुरु पर्वत की तो आप यहाँ पर देखेंगे गुरु पर्वत का जो एरिया है आपको उठा हुआ और उभरा हुआ नजर आएगा। बृहस्पति जो फिंगर है, जो उंगली है, वो काफी अच्छी लंबाई में है। यह माउंट उभरा हुआ है, जिस वजह से ऐसे व्यक्ति बहुत ही आदर्शवादी होते हैं और इनकी नॉलेज बहुत अच्छी होती है। ज्ञानवान टाइप की पर्सनैलिटी ऐसे व्यक्ति की देखी जा सकती है जिनका गुरु पर्वत ऊपर की तरफ उठा हुआ नजर आए। इसी के साथ साथ आपको कुछ आड़ी रेखाएं यहाँ पर नजर आएंगी। ऐसी आड़ी रेखाएं यहाँ पर होना अच्छा संकेत होता है। ऐसी रेखाएं होने से नेटिव के एक से अधिक सोर्स ऑफ इनकम रहते हैं और ऐसी आड़ी रेखाएं होने से ऐसा व्यक्ति काफी स्पिरिचुअल माइंडेड भी होता है।
अगर हम बात करें इनकी लाइन ऑफ हार्ट की तो आप यहाँ पर देखेंगे इनकी जो हार्ट लाइन है कुछ इस तरह से सीधा इनके गुरु पर्वत तक पहुँचती हुई नजर आ रही है। इस तरह की हार्ट लाइन नेटिव को दिल से स्पिरिचुअल बनाती है। ऐसे व्यक्ति दिल के बहुत अच्छे होते हैं, केयरिंग टाइप की नेचर इनकी रहती है और ऐसी हार्ट लाइन का होना नेटिव को थोड़ा सा इमोशनल भी बनाता है। और आप यहाँ पर देखेंगे इस रेखा से नीचे की तरफ चलने वाली छोटी-छोटी कुछ ब्रांचेस भी आपको नजर आएंगी। ऐसी ब्रांचेस का होना नेटिव को जीवन में कई बार इमोशनल सेटबैक्स दिलवाता है और इस एरिया में चलकर आपको एक आइलैंड जैसी फॉर्मेशन बनती हुई भी इनकी हार्ट लाइन पे नजर आएगी। इस तरह की फॉर्मेशन का होना अच्छा संकेत नहीं माना जाता। अगर हार्ट लाइन पर इस तरह की फॉर्मेशन बनती है तो यह लेटर एज में चलकर हृदय संबंधी दिक्कतें देती है। ब्लड प्रेशर जैसी प्रॉब्लम ऐसे व्यक्ति को 55 की एज के बाद होने की संभावनाएं बढ़ जाती हैं। चलिए आगे बात करते हैं इनकी लाइन ऑफ माइंड की, यानी मस्तिष्क रेखा की। आप देखेंगे इनकी हथेली में मस्तिष्क रेखा काफी अच्छी लंबाई में है, एक ब्रांच यहां से नीचे की तरफ चलती हुई भी नजर आ रही है। इस तरह की फॉर्मेशन का होना नेटिव की क्रिएटिविटी को इंडिकेट करता है। ऐसे व्यक्ति काफी अच्छे आर्टिस्ट हो सकते हैं, कुछ ना कुछ आर्टिस्टिक क्वालिटीज इनके भीतर रहती हैं, कुछ ना कुछ कला इनके भीतर रहती है। अच्छे राइटर भी ऐसे व्यक्ति देखे जाते हैं जिनके हाथ में इस तरह की ब्रांच नीचे की तरफ चलती हुई माइंड लाइन से नजर आए। दूसरी चीज, आपको इन दोनों रेखाओं में जीवन रेखा और मस्तिष्क रेखा में गैप नजर आएगा। इस तरह का गैप इन दोनों के बीच में होना इंडिकेट करता है कि नेटिव थोड़ा जिद्दी स्वभाव का होगा। ऐसे व्यक्ति अपनी मनमर्जी के मालिक होते हैं और जो काम करने की ठान लेते हैं उसको कर कर ही दम लेते हैं। कुछ इस तरह का स्वभाव यह गैप देता है। माइंड लाइन की लंबाई अच्छी है, जिस वजह से मेमोरी इनकी अच्छी रहने वाली है और माइंड लाइन यहाँ पर काफी अच्छी फॉर्मेशन में नजर आ रही है। बात करते हैं जीवन रेखा की, तो आप यहां पर देखेंगे जीवन रेखा में से एक ब्रांच निकलकर चंद्र पर्वत की तरफ जा रही है। यह जो लाइन है इसको जीवन रेखा कहते हैं और आप यहां पर देखेंगे इसकी एक ब्रांच का इस तरह से इस मून माउंट की तरफ निकलना दर्शाता है कि ऐसे व्यक्ति विदेश यात्राएं करते हैं, फॉरेन ट्रैवल करने का मौका इनको मिलता है, विदेश में कुछ समय तक स्टे करना, लंबे लंबे समय तक स्टे करने की संभावनाएं भी इस तरह की ब्रांच की वजह से पॉसिबल होती हैं। और इनकी जो जीवन रेखा की लंबाई है वो काफी अच्छी है। आप यहाँ पर देख सकते हैं एक लंबी जीवन रेखा का होना इंडिकेट करता है कि नेटिव की जो एज है वो 80 से अधिक यानी 80 वर्ष से अधिक रहने की संभावनाएं बढ़ जाती हैं। अगर हम इनके शुक्र पर्वत की बात करें तो यह जो एरिया है शुक्र का आपको हल्का सा फ्लैट होता हुआ नजर आएगा और इस पर्वत के ऊपर आपको काफी सारी ऐसी बारीक रेखाएं नजर आएंगी जिनकी वजह से मैरिड लाइफ में दिक्कतें यानी रिलेशनशिप्स में दिक्कतें रहने की संभावनाएं बढ़ जाती हैं। ऐसी आड़ी रेखाओं का इस एरिया पे होना अच्छा संकेत नहीं माना जाता। इनकी वजह से मैरिज में कुछ इंस्टेबिलिटी रहने की संभावनाएं अधिक हो जाती हैं। अगर हम इनके चंद्र पर्वत की बात करें तो आप देखेंगे यह एरिया आपको हल्का सा दबता हुआ नजर आएगा और आड़ी रेखा यहाँ पर इस तरह की रेखा का होना थोड़ी एंग्जाइटी को बढ़ाता है और इस तरह से चंद्र पर्वत का दबना नेटिव को थोड़ी आइसोलेशन की फीलिंग देता है, थोड़ा अकेलापन ऐसे व्यक्ति को अपने जीवन में महसूस हो सकता है। दोस्तों ये कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊं, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे WhatsApp पे मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।